तोड़ेंगे। So hey guys, this is Aman भैया और आज की वीडियो में हम बात कर रहे होंगे बेस्ट वे टू मेमोराइज। चाहे आप नाइन टेंथ क्लास के बच्चे हो या बड़े कॉलेज के बच्चे हो या फिर बीच में इलेवन ट्वेल्थ में आप बोर्ड जेई नीट की तैयारी कर रहे हो, आज हम बात कर रहे होंगे कि यार इतना बड़ा सिलेबस हमें पढ़ने का होता है, पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि ये सारा सिलेबस पढ़ने के बाद वो एंड में हमें एग्जाम टाइम तक याद रहे। ये याद जिसको रहेगा उसके नंबर ज्यादा आएंगे, अदरवाइज नंबर कम आ रहे होंगे। तो आज हम बात कर रहे होंगे बेस्ट प्रैक्टिसेस के बारे में, जिससे कि आपकी जो आपने पढ़ा है वो मेमोरी में रहे। पर उसके ऊपर जाने से पहले मैं एक और चीज डिस्कस करना चाहूंगा जो कि बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो चुका है हमारी जितनी भी यंगर जनरेशन है, जो अभी पढ़ाई है, जिसको अभी अगले एक दो चार पांच साल पढ़ना है, वो ये है कि यार मेमोरी में तो कैसे स्ट्रांग बनाए वो बाद में देखेंगे, पहले वो अंदर घुसे तो दिमाग के, और वो तब घुसता है जब हम बैठ के फोकस से पढ़ाई कर रहे हों। चाहे वो आपका लेक्चर हो, चाहे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, चाहे हम रिवाइज कर रहे हो, तब फोकस हो। दिक्कत ये है हम पंद्रह मिनट बैठते हैं, इतने में हमारा मन करता है मोबाइल उठा लूं, इतने में हमारा मन करता है किचन में जाके कुछ खा लूं, इतने में हमारा मन करता है किसी से बात कर ले, तो फोकस ही नहीं हो पा रहा है। और ये फोकस क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि जनाब डोपामिन लेयरिंग हो रही है। डोपामिन आप सब लोग पहले जानते होंगे, डोपामिन सबसे बड़ा रीजन होता है कि आप कितने मोटिवेटेड हो, कितने मोटिवेटेड हो किसी काम को करने के लिए। हाई है तो आप ज्यादा मोटिवेटेड है, डोपामिन लेवल लो है तो आप कम मोटिवेटेड हो, आपका कुछ और काम करने का मन करेगा। होता क्या है, कोई भी चैलेंजिंग एक्टिविटी है कि यार आपको पढ़ाई करनी है, लेक्चर अटेंड करना है, रिवाइज करना है, इससे जस्ट पहले आज के दिन हम क्या करते हैं, इससे जस्ट पहले या तो हम रील देख रहे होते हैं या हम कोई मूवी देख रहे होते हैं, कुछ एंटरटेनमेंट लगा रखा होता है। और जब ये चैलेंजिंग एक्टिविटी खत्म भी हो जाता है तो हम एकदम से ऐसे रिलीफ लेते हैं, अरे वाह यार लेक्चर खत्म हो गया, मजा आ गया, अब जाके बाहर पैटी खाऊंगा, अब जाके बाहर आलू खाऊंगा, अब जाके किसी से बात करूंगा। तो हो क्या रहा है, हमें डोपामिन स्पाइक मिल रहे हैं just before the challenging activity और उसके जस्ट बाद। तो जो बीच का काम है वो बड़ा बोरिंग लग रहा है क्योंकि डोपामिन लेवल बड़ा लो है। तो क्या करना होगा, काफी बच्चे हैं वो तो बीच में साथ में गाना भी चलाएंगे कि यार हम पढ़ते वक्त गाना चलाएंगे। पढ़ते वक्त गाना आप तभी चलाना अगर आप उस प्रश्न को पहले ही पांच बार सॉल्व कर चुके हो और छठी बार रिवाइज कर रहे हो, तो आपके लिए वो चैलेंजिंग एक्टिविटी नहीं रही है, वो इजी एक्टिविटी है। पर अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो म्यूजिक जो है, आप क्या कर रहे हैं, उससे अपना डोपामिन थोड़ा अप रखने की कोशिश कर रहे हैं, पर यह एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन नहीं है। तो जनाब आपको यह देखना होगा कि रिवॉर्ड जो है, जो मजा मेरे को है, वो संघर्ष करके आ रहा हो। बड़ी अजीब सी चीज है ये, पर हमें अपने आप को ये झूठ बोलना होगा कि यार मेरे को मजा तब आएगा जब मैं पेनफुल चीज करता हूं, जब मैं किसी संघर्ष वाली चीज पे करूं। बोरियत से प्यार करना पड़ेगा, अदरवाइज आप अपनी सिटिंग कैपेसिटी नहीं बढ़ा पा रहे होगे। जस्ट पहले मजे मत करो, जस्ट बाद में मजे मत करो। अगर आपको कुछ करना ही है तो आज मैं बताऊंगा आप क्या करो पढ़ाई करने के बाद और क्या करो पढ़ाई करने से पहले।
चलते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा अगर लंबा हो तो जनाब काफी मैंने चीजें कवर करने की इसके अंदर कोशिश करी है, जो हमने पिछले सात आठ साल में बच्चों के साथ इंटरेक्ट करके सीखी है, हमारे खुद के पर्सनल एक्सपीरियंसेस जो रहे हैं, साथ में ये रिसर्च बैक्ड हैं सारी की सारी, इन सब के ऊपर अच्छी अच्छी रिसर्च हो रखी है। अब मेमोरी को इंप्रूव करने के लिए यार हमारी पांच छह प्रैक्टिसेस है जो कि मैं आपके साथ शेयर करता हूं। पहली जो सबसे महत्वपूर्ण है, जिसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, वो है रिपीटिशन। आप एक चैप्टर को यहां पे सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसको पांच से छह बार एटलीस्ट रिवाइज करना है। आपने यूपीएससी टॉपर्स को देखा होगा, वो बोलते हैं भाई हमने लक्ष्मीकांत को चौदह चौदह बार रिवाइज किया तब जाके हमें याद रही। तो इसी प्रकार से आप जेई नीट के अगर बच्चे हो, आपके टोटल नब्बे चैप्टर हैं इलेवन ट्वेल्थ के मिला के, तो वो नब्बे चैप्टर को एक बार नहीं पढ़ना। टीचर ने एक दिन पढ़ाया, उस दिन आपने नोट्स बना लिए, घर आके रिवाइज किया, ये हो गया दो रिविजन। अगले दिन बस के अंदर ट्रैवल करते हुए आपने जल्दी जल्दी पढ़ लिया, थोड़ा लिख लिया, ये हो गया तीसरा रिवीजन। फिर पेपर पास में आया, उससे पिछले दिन आपने पढ़ा, फिर अगला पेपर आया कंबाइंड चैप्टर्स का, फिर फाइनल एग्जाम आया, ऐसे करके आपके पांच छह रिवीजन हो गए। तो रिपीटिशन जिस चीज का होगा, जैसे बचपन में हमने एबीसीडी के ज्यादा रिपीटेशन करे थे, पर cbse वाले बच्चे के क ख ग हमारे सिक्स सेवेंथ में ही हमारी हिंदी जो है उस पर कम ध्यान होता है, टेंथ के बाद तो छूट ही जाती है, तो वो चीज हमें क ख ग याद नहीं रहते, एबीसीडी हमेशा याद रहते हैं। तो जितने रिपीटिशन होंगे वही व्यक्ति के एग्जाम में नंबर आ रहे होंगे, उसे चीजें ज्यादा होंगी। मैथ्स का भी फॉर्मूला तब याद रह पाता है जब उस फॉर्मूले के ऊपर हमने दस क्वेश्चन कर लेते हैं, तो फॉर्मूला याद रहता है कि भाई ए प्लस बी का होल स्क्वायर, चाहे पढ़ा हमने नौवीं दसवीं क्लास के अंदर था, पर जीवन में कभी पूछ लो हमें हमेशा याद रहता है, स्पेशली अगर आप साइंस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हो तो। नेक्स्ट चीज के ऊपर आते हैं कि जनाब आप जब नोट्स बनाते हो तो नोट्स के अंदर हमारी फोटोग्राफिक मेमोरी है, तो कोशिश करो फ्लो चार्ट्स बनाओ, डायग्राम्स बनाओ, ठीक है। जो टीचर ने जिस भाषा में कोई फंडा अगर बताया है उसे इंग्लिश में लिख लो, हिंदी में बोला है तो हिंदी में लिख लो। तो ये चीजें याद रहेंगी आपको कि यार मेरे अच्छा ये चीज तो उस पन्ने के ऊपर थी, वो हाँ फ्लो चार्ट बनाया था, चार चीजें थी, एक दो तीन चार ये थी। अगर आपके थ्योरी सब्जेक्ट्स हैं, बायोलॉजी हो गया या फिर आर्ट्स के बच्चे इसको देख रहे हैं, बड़ा सा पन्ना है, इसके अंदर छह मेजर कीवर्ड हैं, इन छह के छह कीवर्ड का पहला पहला लेटर ये ये है, इन सारे शब्दों को मिला के एक आपने छोटा सा शब्द बना लिया, वो एक छोटा शब्द आपका पूरा पेज हमारा रोक, ये आपको त्रिगुणम बनाए नहीं होंगे। जैसे पीरियोडिक टेबल में हमने किया था, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप रोए, ठीक है, लीना की रूबियम से फ्रेंडशिप, तो ये सारे अभी भी हमें याद रह पाते हैं। क्यों? क्योंकि किसी टाइम में हमने कुछ चीज के साथ कहानी जोड़ दी थी, कुछ हमने स्लोगन जोड़ दिए थे। कहानी से ही हमारा तीसरा पॉइंट आता है कि अगर आप किसी चीज के साथ, किसी कॉन्सेप्ट के साथ इमोशन जोड़ दो तो जनाब वो चीज अब आपको ज्यादा याद रहेगी। रिपीटिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, पर अगर आपने इमोशन जोड़ दिया तो आपका कम नंबर ऑफ रिपीटेशन में काम चल जाएगा। This is very important. आपने कोई भी चीज पकड़ी, आप उसका रिपीटेशन करते जाओ, आपको याद आ जाएगी वो, पर अगर आपने इमोशन के साथ जोड़ा तो आपका कम रिपीटेशन में काम चल जाएगा। और इसके ऊपर पूरी रिसर्च हो रखी है। लोगों ने क्या करा, लोगों ने यह करा कि बंच ऑफ लोग ले लिए काफी सारे, और एक को एक बार पढ़ाया कि सिर्फ बड़ा बोरिंग सा पैराग्राफ जिसके अंदर कोई कहानी नहीं है, कोई स्टोरी नहीं है, सिर्फ फैक्ट्स फैक्ट्स है। लोगों को एक बार पढ़ाया, वो भूल गए।
वहीं पे उसी लोगों को एक स्टोरी पढ़ाई जिसमें काफी अच्छे स्ट्रॉन्ग इमोशंस थे कि भाई स्टोरी के अंदर क्या होता है यार, पॉजिटिव इमोशंस भी होते हैं, नेगेटिव इमोशंस भी होते हैं, तो वो कहानी लोगों को याद रहती है। तो जब आप अपने फंडे पढ़ रहे हो तो कोशिश करो उसे किसी इमोशन से जोड़ पाओ, कोई जबरदस्ती की कहानी थोपो उसके ऊपर, जैसे बेटा मांगे कार स्कूटर बाप रोए, उसी प्रकार की आपको स्टोरियाँ जोड़नी पड़ेंगी टॉपिक के साथ कि यार यहाँ पे ये फंडा नेगेटिव है इसलिए यहाँ पे ये चीजें नेगेटिव हो रही हैं, जैसे जैसे हम यहाँ पे जाएंगे तो इसका इफेक्ट कम होता जाएगा। आपको जो जैसी रैंडम कहानियां बनानी है वैसी वैसी आप बनाओ। पर आपको मेरे टीचर पढ़ाते वक्त बड़ा गुस्सा हो गया था यार, उस बच्चे ने इस चीज पे ऊपर क्या डाउट पूरा था। तो ऐसे ऐसे एक एक कॉन्सेप्ट को एक एक चीज के साथ आपको लिंक करोगे तो वो याद रहेगा। नेक्स्ट, इमोशंस के बाद अगली चीज आती है कि यार आप एक अच्छी साउंड स्लीप ले रहे हो क्या। पढ़ने का काम हमने पूरे दिन में कर लिया, पर जो भी आपके दिमाग के अंदर जनाब नेटवर्क बनते हैं वो नेटवर्क अच्छे से सेटल होते हैं जब आपकी रात को अच्छी सी एक नींद होती है। तो अगर आप पढ़ रहे हो, आप एक स्टूडेंट हो जिसको रट्टे मारने हैं, जिस रट्टे का मतलब आपका पढ़ रहे हो, समझ रहे हो, चीजें याद रखनी है, तो वहां पे आपकी एक अच्छी एटलीस्ट छह घंटा मिनिमम और छह से आठ घंटे की नींद आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। जो बचा हुआ पूरा दिन है उसके अंदर हम झंडे गाड़ेंगे, ठीक है। नींद कम करने की जरूरत नहीं है, अपनी एक अच्छी साउंड स्लीप आपको लेनी है। नेक्स्ट चीज, लर्न एज अ टीचर। ये बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग टूल मुझे लगता है। ये ये है कि जब भी आप किसी फंडे को पढ़ रहे हो, चैप्टर को पढ़ रहे हो, तो उसे ऐसे पढ़ो कि आप टीचर हो और आपको आगे दस बच्चों को पढ़ाना है। तो पढ़ते वक्त आप अपने आप से चार सवाल फालतू पूछोगे, ये ऐसा क्यों है यहाँ पे, ये यहाँ पे क्यों नहीं है, ये यहाँ पे क्यों लगाया, ऐसा ही क्यों करा हमने। तो वहां पे आप जो एक पर्टिकुलर टॉपिक है उससे ज्यादा की लर्निंग कर रहे हो। एक इतनी सी चीज थी, आपने चार सवाल फालतू पूछ के इतना जानने की कोशिश करी, तो जब इतना जानते हैं तो इतना तो याद रह ही जाता है। आपकी ज्यादा कहानियां बनती हैं वहां पे, अरे यार हाँ मैंने अपने आप से ये क्वेश्चन पूछा था, इसका रीजन ये था। जब आप अपने नोट्स को रिवाइज कर रहे हो पेपर के अंदर, किसी रफ कॉपी के अंदर आप अपने बने हुए नोट्स को वापस रिवाइज कर रहे हो, तो अपने आप से बात करते करते पढ़ो, मन के अंदर पढ़ लो। अच्छा यार यहाँ पे हम ये फंडा पढ़ रहे हैं, इसके अंदर ये तीन चीजें आती हैं, अच्छा ये तीन चीजें आती हैं, इसमें पहला पॉइंट ये है, दूसरा ये, तीसरा ये, अच्छा यहाँ पे हमने ये क्यों किया, ये क्यों किया, खुद से मन में बातें करो। नेक्स्ट चीज के ऊपर आते हैं, टीचर वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कोई ऐसा दोस्त है, ऐसे देखो फालतू में जाकर टाइम वेस्ट नहीं करना कि अब किसी दोस्त को मैं जाकर पढ़ाऊंगा ही तभी मैं रिवाइज, पर आपको लगता है हाँ ये हेल्प कर रहा है, it is working for me, तो कोई आपका अच्छा दोस्त है जो पढ़ने वाला दोस्त है, उसको जाके आप वो फंडा पढ़ा सकते हो, कोई कॉन्सेप्ट समझा सकते हो, नहीं तो खुद ही को पढ़ाते रहो, ठीक है। नेक्स्ट चीज के ऊपर आते हैं, वो है रिकॉलिंग। रिकॉल करना बहुत जरूरी है। काफी बच्चे होते हैं जब रट्टा मारना होता है तो किताब आगे ले ली और भाई बस आगे देखे जा रहे, देखे जा रहे, रीड मारे जा रहे हैं। काफी होंगे जो सिर्फ लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, इधर से देखा इधर लिख दिया, इधर से देखा इधर लिख दिया, इधर से देखा इधर लिख दिया।
ऐसे नहीं, आपको रिकॉल करना होगा। रिकॉल का मतलब क्या है कि अगर आप देख के भी याद कर रहे हो तो आपने पढ़ा, समझा उसे, चाहे आपके टीचर ने आपको समझा दिया था और फिर आप अपने नोट्स पढ़ रहे हो। अब पढ़ने के बाद आप कॉपी बंद करो और उसके बाद रिकॉल करो इस पेज के ऊपर क्या क्या था। अच्छा यार, सबसे पहले ये चैप्टर की हेडिंग ये है, उसके बाद हमने ये पढ़ा था, इसके अंदर ये, अच्छा मेरे को ये याद नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, इसके बाद ये आया था, अच्छा फिर कुछ था मेरे याद नहीं आ रहा, इसके बाद ये आया था, क्या क्या तीन चीज़ें थी मैं लिख लेता हूँ, मेरे को ये था, ये था, ये था, अच्छा क्या क्या मैं भूल गया, अच्छा मैंने ये ये चीज़ें ध्यान नहीं रही थी, अब मैं इनको और लिख लेता हूँ। तो ये है रिकॉलिंग। अगर आप लिख भी रहे हो तो आपका क्वेश्चन देख लिया, अब आप उसके आंसर लिख रहे हो। तो रिकॉलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली अगर आपके जो थ्योरी वाले सब्जेक्ट है। इनफैक्ट अगर आप जेई नीट की भी तैयारी कर रहे हो, आपने एक पूरा चैप्टर पढ़ लिया, उस चैप्टर के आपके नोट्स बने सत्तर अस्सी पेजेस, जेई के पेजेस आपको पता ही है बड़े होते हैं, हम जब लिखना स्टार्ट हो जाते हैं न्यूमेरिकल्स बहुत सारे होते हैं, तो आपको ये डिसाइड करना है, आप अपने घर आ रहे हो वापस मेट्रो में बैठ के, ऑटो में बैठ के, पैदल चल के, बस में बैठ के, अपना चैप्टर रिकॉल करना स्टार्ट कर दो। यार ये जो चैप्टर था लॉज ऑफ मोशन, इसके अंदर यार हमें सर ने ये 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 चीज़ें कराई थी, ये मोटा मोटी हम इस चैप्टर को इतनी कैटेगरीज में बांट सकते हैं। अच्छा ये कोनिक सेक्शन था, इसके अंदर हम ये ये ये, तो आप हर एक जो इनफैक्ट हम भी अपने नोट्स बनाते हैं आपको देते हैं Apni Kaksha के ऊपर, आप देखोगे फर्स्ट पेज के ऊपर यूजुअली हम सारे मेजर जो फंडे होते हैं उनको लिस्ट आउट करते हैं कि इस चैप्टर के अंदर ये ये सारे आपके मेजर इंपॉर्टेंट छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं जो आगे पढ़ाए जाएंगे। तो आपके दिमाग में एक लेआउट होना चाहिए कि फॉर एग्जांपल आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर पढ़ रहे हो तो सबसे पहले भाई हमने पढ़ा था भाई टाइप्स ऑफ चार्जेस क्या होते हैं, पॉजिटिव चार्जेस होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं, फिर हमने कूलम्स लॉ क्या पढ़ा था, उसकी हमने डेफिनेशन देखी, उसका हमने प्रूफ देखा था, उसके बाद हमने ये क्वेश्चन करने स्टार्ट कर दिए थे, फिर हमने हाफ रिंग देखा, फुल रिंग देखा, जो भी आपके आगे क्वेश्चन आते जा रहे हैं आपको यूं याद होना चाहिए, रिकॉल करो। नेक्स्ट, जब भी आप रिकॉल करते हो, रिकॉल के साथ बहुत ही अच्छा हो जाएगा अगर आप एटलीस्ट टेन परसेंट अपने नोट्स को रिवाइज कर लो। आप कहोगे भैया मैंने एक बार नोट्स पूरे के पूरे लिख लिए, अब दोबारा लिखने की क्या जरूरत है, कॉपियां थोड़ा ना भरनी है, बिल्कुल मत भरो, पर एटलीस्ट दस परसेंट लिख लो। अगर दस पेजेस आप रिवाइज कर रहे हो, एटलीस्ट एक पन्ना जरूर लिख लो। उससे एक तो क्या होता है यार, हमारी हैंड मेमोरी भी होती है और साथ में हमें एक अच्छी फीलिंग भी आती है कि यार मैं पढ़ रहा हूँ, देख मेरे पन्ने भरते जा रहे हैं। और असलियत में क्या है, जब हम लिखते हैं ना तो हमें ध्यान देना पड़ता है कि मैं क्या लिखवा रहा हूं अपने हाथ से। तो बीच बीच में जो हमारा मन इधर उधर रमकता रहता है तो वो हमें यार वहां कॉपी के ऊपर बैठे होंगे तो दिखेगा कि यार आधा घंटा हो गया है, एक घंटा हो गया है, अभी तक इतना ही पन्ना भरा है मैंने, अभी तक इतने ही पन्ने भरे हैं मैंने। तो वो एक अच्छा चीज होती है। और इसी से याद आया, हमेशा जब भी पढ़ाई करो अपनी टेबल कुर्सी के ऊपर बैठ के पढ़ाई करो। हाँ, कभी ना कभी ट्रैवल करते वक्त आपकी और चीजें हैं, तब अपने आप छोटी मोटी चीजें नोट्स वगैरह या रिकॉलिंग करके आप अपना समय का बेस्ट इस्तेमाल कर सकते हो। आपकी कोचिंग के अंदर बीच में ब्रेक आया तब आप अपने चैप्टर रिकॉल कर सकते हो, अपने नोट्स आगे देख के उनको जल्दी से रिवाइज कर सकते हो। यही छोटी छोटी चीजें यार, इन्हीं के बीच में हमें रिवाइज कर करके अपने हर एक चैप्टर का रिपीटेशन बढ़ाना है। तो सारी चीजें एक बार समराइज करते हुए सबसे पहले फोकस को स्ट्रांग करना जरूरी है। और वहां पे हमने जाना कि जनाब डोपामिन लेयरिंग जैसी चीजों से हमें बच के रहना है। किसी भी चैलेंजिंग एक्टिविटी से जस्ट पहले हमें डोपामिन स्पाइक नहीं करना और जस्ट बाद हमें डोपामिन स्पाइक नहीं करना। भैया आपने कहा था आप बताओगे क्या करना है जैसे ही कोई चीज खत्म हो जाए।
आप रिकॉलिंग कर सकते हो, आप रेस्ट ले सकते हो। रेस्ट ले लो 10 मिनट से लेके 20 मिनट 30 मिनट का अगर आपको रेस्ट लेना है, नैप वगैरह इस तरह की चीजें, या फिर आप बाहर जाके थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लो। एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं कि आप आयरन पंप करना स्टार्ट कर दो, ऐसी तरह की चीजें कि आपने थोड़ी ब्रिस्क वॉकिंग कर ली, ठीक है, आप जाके बालकनी में खड़े हो गए, थोड़ा बाहर की असली दुनिया देख रहे हैं, पेड़ कैसे होते हैं, जानवरों की आवाजें सुनाई दे रही हैं, लोग सड़क पर चलते हुए दिख रहे हैं, तो आप रिलैक्स फील करोगे। बजाय कि हम किसी डिस्ट्रैक्शन के अंदर अपना दिमाग घुमाएं जिससे डोपामिन स्पाइक हो, मच बेटर होगा कि आप अपनी या तो छोटी सी नींद ले लो 10 15 20 मिनट की दिन में अगर आप एक नैप लेते हो तो, या फिर आप अपना बाहर इधर उधर थोड़ी ब्रिस्क वॉकिंग कर लो, आप अपनी चेयर से उठो, जाओ थोड़ा हाइड्रेट होके आओ, पानी वानी पी के आओ, ठीक है, थोड़ी सी अपनी एक्सरसाइज कर ली कमरे के अंदर जो कर सकते हो, बाहर धूप गर्मी ज्यादा है तो इस तरह की आपको चीजें करनी है। बोरियत से आपको प्यार करना होगा, आपको पेन से प्यार करना होगा, आपको अपने दिमाग को जबरदस्ती ये झूठ बताना होगा कि भाई मैं जब पेनफुल चीज करता हूं, मैं जब पढ़ाई करता हूं, मेरा उठने का मन करता है टेबल से, चेयर से, पर मैं नहीं उठूंगा। जब आपका मन करे अभी उठ जाऊं तब नहीं, नहीं अभी और बैठना है मेरे को थोड़ी देर। तो ये आपको जनाब अपने आप को बार बार जोर डालना होगा। फोकस के बाद नेक्स्ट वाज रिपीटेशन, स्पेशली आप जेई नीट के अगर स्टूडेंट हो तो हर चैप्टर का आपका 5 से 6 बार हमारा रिवीजन हो रहा होगा तो हमें बहुत बढ़िया रहेगा। तीसरा, हर एक चीज में जब आप नोट्स बनाओ तो कोशिश करो अपने फ्लो चार्ट, डायग्राम्स, अपनी भाषा के अंदर उस चीज को लिख पाओ, किसी लोकेशन के साथ उस चीज को रिलेट कर पाओ। कोई भी फंडा है, नेक्स्ट इमोशन के साथ उसे जोड़ो, किसी स्टोरी उसकी जबरदस्ती बनाओ, उसके कीवर्ड्स पकड़ लो और उसकी कुछ स्टोरी बनाने की कोशिश करो जिससे कि हमें वो फंडा याद रहे। अगला हमने डिस्कस किया बी अ टीचर। जब भी किसी कॉन्सेप्ट को पढ़ो तो एक टीचर की तरह हमें एक्ट करना है कि मैं 4 सवाल अपने आप से और फालतू पूछूं। और रिकॉलिंग के ऊपर बारे हमने बात करी थी, और रिकॉलिंग के बाद हमने डिस्कस क्या किया था कि हम अपनी टेबल कुर्सी के ऊपर बैठ के सारी चीजें पढ़ रहे होंगे, अच्छी एक नींद वगैरह ले रहे होंगे। तो जिस प्रकार से हमने इस वीडियो के सारे टॉपिक्स का रिवाइज किया, इसी प्रकार से अब आपको भी रिवाइज करना जरूरी है। शुरुआत कर सकते हैं, आप चाहो तो अपनी कॉपी के अंदर जो भी हमने ये 6 पॉइंट डिस्कस किए इस वीडियो के अंदर, वो सारे के सारे कोशिश करो कि क्या आप लिख पा रहे हो या नहीं, और वहां लिख दो। वहां अगर जगह नहीं है, आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप लिख सकते हो कि हमने क्या 6-7 पॉइंट डिस्कस करे। और ये चीज हमें याद दिलाएगी हमेशा कि repetition is very important, dopamine layering से हमेशा बच के रहना। एक चीज हमेशा याद रखना, फर्क नहीं पड़ता आपके आज से पहले कितने नंबर आए थे, आप कितने ब्राइट स्टूडेंट थे या कितने वीक स्टूडेंट थे, आज आप कितनी मेहनत कर रहे होगे और आने वाले समय में कितनी मेहनत कर रहे होगे, आप अपना समय बदल सकते हो। अपने ऊपर यह बिलीफ रखना। तब तक के लिए bye bye, take care, see ya.